उन्होंने जो रिवॉल्वर के नीचे का जो बट होता है वो सीधा सर पे मारा और फिर मुझे कर, कुर्सी से लिटा दिया। संभलने में मुझे एक दो मिनट का टाइम लगा, इतने वो भाग ही गए थे।
अच्छा, आसपास में ऐसा होता रहता है इस क्षेत्र में आप?
हाँ, हर महीने में कुछ ना कुछ सुनने को मिल ही जाता है।
जी।
किसी के यहाँ कैश लूटा है, किसी के गोली लग गई। आदमी बस ये इसी खौफ में जीता रहता है कि भाई यहाँ की कुछ हो ना जाए, कुछ हो ना जाए, कुछ लग ना जाए। आदमी कमाए, अपने लिए कमाए कि उनके लिए कमाए। सेफ्टी कुछ हो नहीं सकते। क्या आदमी आए और सीधा आपको बंदूक दिखा दे तो इसमें क्या सेफ्टी रखोगे आप? कुछ सेफ्टी नहीं सकते। या तो हमारे पास भी बंदूक हो जो हम सामने वाले को दिखा दें, बट बंदूक के आगे तो कुछ चलेगा नहीं। कैमरे में अगर उनको पता लगा कैमरे हैं तो वो हेलमेट पहन के आ जाएंगे, मुँह ढक के आ जाएंगे, दिखाएंगे तो बंदूक।
हाँ बस कुछ भी ना दिखा वो।
नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Jhalko दिल्ली। अभी इस वक्त मौजूद है हम लोग narela mandi Bawana Road पर। आपको बता दें कि यहाँ पर कुछ दिनों पहले एक मामला सामने आता है जिसमें दिन दहाड़े दुकान में घुसकर कुछ बदमाश एक व्यक्ति पर हमला बोल देते हैं। लेकिन पूरा मामला क्या है वो परिवार के साथ जुड़कर आपको बताएंगे। यहाँ पर सवाल ये उठता है क्योंकि यहाँ पर कुछ का कहना है कि आए दिन ऐसी वारदातें होती रहती हैं, लेकिन कार्रवाई या फिर प्रशासन की तरफ से सख्ती बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये पहली बार का मामला नहीं है। सर, क्या नाम है आपका?
Lalit Mittal, Mittal money transfer, money transfer के।
आपकी शॉप किस चीज़ की है? money ट्रांसफर। तो क्या समय हो रहा था उस टाइम पे, क्या हुआ था?
शाम के पाँच बजे थे वो आए थे। उन्होंने बोला कि हमें आपसे कैश लेना है और आप हम आपको फ़ोन पे कर देंगे।
हम्म हम्म
तो मैंने बोला कि हाँ हो जाएगा। तो बोले कि ठीक है, आपके पास इतना कैश अरेंज हो जाएगा तीस एक हज़ार रुपये का। मैं कहा हाँ जी हो जाएगा। तो फिर वो दो चार मिनट खड़े रहे, उसके बाद चले गए बोल के कि भाई हम पंद्रह बीस मिनट में आते हैं।
जी।
तो फिर वो दोबारा जब आए तब उन्होंने कोई ना कुछ बोले ना कुछ नहीं, सीधा सर पे मार ही दिया। उन्होंने जो रिवॉल्वर के नीचे का जो बट होता है वो सीधा सर पे मारा और फिर मुझे कर, कुर्सी से लिटा दिया।
अच्छा, कितने लोग थे वो?
वो तीन थे, दो अंदर थे, एक बाहर था। पहले तो वो बोले कि हम पंद्रह बीस मिनट में आते हैं, बट वो पंद्रह बीस मिनट में नहीं आए।
कितने टाइम बाद आए? हम्म।
वो आए एक घंटे के बाद, सवा छः बजे, बाइक से, ब्लैक कलर की पल्सर।
किससे आए थे वो? बाइक। अच्छा, कोई हाथापाई भी नहीं हुई?
हाथापाई कुछ भी नहीं, सीधा वो मार दिया। मैं कुर्सी से गिर गया और लेट गया था। संभलने में मुझे एक दो मिनट का टाइम लगा, इतने वो भाग ही गए थे।
अच्छा, आप पे वार किया उस टाइम पे किसी ने आसपास में देखा?
बराबर में से मेडिकल स्टोर से वो आया था, उन्होंने पूछा क्या हुआ क्या हुआ, तो वो सुन के वो लड़के भाग ही गए। वो कुछ कर नहीं पाए, फिर मतलब कुछ कैश नहीं लूट पाए ना कुछ और कर पाए, वो
हम्म
और उनके पीछे से बाइक की पकड़ी,
सीधा चले गए।
हम्म।
बाइक पकड़ के वे बाइक नहीं छोड़ के भाग गए।
हुलिया कैसा था उनका?
हुलिया एक पतला था, बाल बड़े बड़े थे, और एक थोड़ा मोटा सा था, और ऐसा भी नहीं था कि वो गरीब से हों, गरीब घर के हों, ऐसा भी नहीं लग रहा था।
हम्म।
यंग जनरेशन थी, ती, तीस से बत्तीस साल की उम्र थी उनकी।
मतलब आपको घायल किया गया है लेकिन कोई सामान लूटपाट कुछ हानि भी हुई है?
हो हाँ, कुछ लैपटॉप टूटा है, फ़ोन टूटा है, बट कैश कुछ लेके नहीं गए वो।
हम्म।
शायद लेके जाते, इतने वो भाग ही गए, वो मेरे एक दोस्त के आने पर।
अच्छा, आसपास में ऐसा होता रहता है इस क्षेत्र में आप?
हाँ, हर महीने में कुछ ना कुछ सुनने को मिल ही जाता है, किसी के यहाँ कैश लूटा है, किसी के गोली लग गई, ऐसा होता ही रहता है।
जी।
किसी का चक्कू मार दिया।
तो यहाँ की पुलिस अलर्ट नहीं रहती है क्या?
अलर्ट रहती है, पता ही नहीं लगता कि वो पकड़े भी गए हैं नहीं पकड़े गए हैं, कुछ नहीं पता लगता।
अच्छा ये बताइए, बाइक से वो लोग आए थे तो बाइक का कुछ पता चला?
बाइक चोरी की थी उनकी, पाँच बजे रिपोर्ट हो रखी थी, किसी ने, जिस ओनर थे, ओनर ने पाँच बजे रिपोर्ट करा रखी थी, चोरी की बाइक थी वो।
वो ये किसने बताया आपको?
ये पुलिस वालों ने
पुलिस ने और क्या कुछ बताया मैटर में? कोई जांच पड़ताल हुई है इस बारे में?
पुलिस ने ये बताया कि ये बाइक चोरी की थी। उसके बाद वो बोला बोल रहे थे कि हम इसकी रिकॉर्डिंग वगैरह निकलवाएंगे, वीडियो वगैरह निकलवाएंगे, तब कुछ आपसे आपको बुलाएंगे और आपसे पूछताछ करेंगे कि भाई ये आदमी को पहचान लोगे क्या आप।
आपने एफ I R कब कराई वैसे?
स्टेटमेंट ली गई है मुझसे, पुलिस ने मुझसे स्टेटमेंट ली है।
अभी दर्ज नहीं करी है?
ये दर्ज हुई है नहीं हुई है मेरे पास कोई रिपोर्ट नहीं है, मतलब मेरे पास कॉपी नहीं है उसकी।
ये अभी
पुलिस वालों ने जब मैं हॉस्पिटल में था उन्होंने मेरी स्टेटमेंट लिया, बयान लिया है, मेरे साइन करवाए हैं, बट उसकी कॉपी मेरे पास नहीं है।
हम्म जी। अच्छा, आपकी दुकान वैसे कितनी बड़ी, कैमरे नहीं लगवा रखे थे आपने?
जो नई शॉप है इस पे कैमरे नहीं थे, पुराने वाली शॉप पे कैमरे थे, अभी लगवाए हैं मतलब हादसे के बाद।
तो ये वारदात कहीं आसपास के कैमरों में या कहीं पर कैद हुई है?
दो जगह देखी थी वीडियो, पर उसमें आए नहीं, मेरी मतलब शॉप कवर नहीं है उसमें। बाकी पुलिस वाले ढूंढ रहे हैं कि भाई क्या कोई और रिकॉर्डिंग मिल जाए उसमें दिखाएं, पर अभी कुछ सुराग मिला नहीं है।
मतलब काफ़ी गहरी चोट भी आई है आपको, आंखों में भी सूजन है आपकी।
हाँ, चार पांच टाके आए हुए हैं सर में, बीच में सेंटर में, और मतलब यहाँ टाके तो नहीं आए पर यहाँ पे निशान है।
तो काफ़ी खून खून हो गया होगा उस समय पे।
हाँ, ब्लड वगैरह बहुत बहुत बहा था,
बहुत ही जैसे नहाले में है ऐसे हो गया था लड़का, बोला भी ना था, इतना मुंह सूजा पड़ा था।
कपड़े खुले। ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं तो आने वाले टाइम में तो और भी गंदे हालात हो जाएंगे।
जी।
आदमी ज़बरदस्ती कुछ भी छीन के चला जाएगा, कुछ भी करके चला जाएगा, तो आदमी का कमाना तो मुश्किल ही हो गया।
आज दुकान पर कराया, फिर कल घर में भी घुसेंगे, कुछ नहीं पता।
अच्छा, अभी कितने दिनों से नहीं गए हैं आप दुकान पे?
ते चार दिन हो गए हैं इसको
चार दिन हो गए।
तो एक भय सा बना हुआ है अंदर की।
हुआ था ये हादसा तो। हाँ, थोड़ा थोड़ा डर तो रहता ही अंदर।
अच्छा, तो अभी आप क्या सेफ्टी रखने वाले हैं अपनी तरफ से वैसे?
सेफ्टी तो क्या रख सकते हैं जी, सेफ्टी कुछ हो नहीं सकते। क्या आदमी आए और सीधा आपको बंदूक दिखा दे तो इसमें क्या सेफ्टी रखोगे आप? कुछ सेफ्टी नहीं रख सकते। या तो हमारे पास भी बंदूक हो जो हम सामने वाले को दिखा दें, पर बंदूक के आगे तो कुछ चलेगा नहीं।
जी।
कैमरे हो सकता है अपनी सेफ्टी के लिए, पर कैमरे की सेफ्टी क्या होगी? बस उनका शकल आ सकती है कैमरे में। अगर उनको पता लगा कैमरे हैं तो वो हेलमेट पहन के आ जाएंगे, मुँह ढक के आ जाएंगे, दिखाएंगे तो बंदूक बंदूक दिखा दिया तो आदमी पहले ही हथियार डाल देता है अपने।
हाँ बस कुछ भी ना दिखा है वो।
तो कोई विकल्प नहीं लग रहा है आपको?
नहीं, मुझे इससे जूझने का कोई विकल्प नहीं है अपने पास, किसी के पास भी नहीं है।
प्रशासन के लिए क्या कहेंगे आप, अगर वो आपकी मदद कर पाए थोड़ी बहुत भी तो?
प्रशासन इतनी ही मदद कर सकती है, वारदात के टाइम पे तो वो खड़ी नहीं हो सकती, पर वारदात के बाद वो आदमी को पकड़ के जेल में डाल सकती है, इससे ज़्यादा तो वो भी नहीं कर सकती।
तो क्या आपको विश्वास लग रहा है कि जो आपके अपराधी हैं पकड़े जाएंगे या नहीं?
हो सकता है जी पकड़े भी जाएं, और ऐसा भी हो सकता है ना भी पकड़े जाएं, बट हमारे लिए कोई विकल्प नहीं है, आम आदमी के लिए कोई विकल्प नहीं है इस चीज़ का कि आदमी इस चीज़ से कैसे बचे, क्योंकि आज हमारे साथ है, कल किसी और के साथ है, परसों किसी और के साथ है, पहले किसी और के साथ हो चुका है, औरों के साथ हो चुके हैं।
हम्म
आदमी क्या सोचता है कि चलो बच गए, अपनी जान बच गई, हम बच गए, इसमें आदमी खुश हो जाता है।
हम्म हम्म, जी।
बट इससे जो चोर है या जो बदमाश है उनको तो थोड़े वो मिलता है कि हौसला कि उसने कुछ कंप्लेंट नहीं हुआ और हम पकड़े नहीं गए, वो कल फिर किसी और के साथ करेंगे।
यहाँ पे कितने बीट ऑफिसर्स हैं वैसे?
बीट ऑफिसर बहुत हैं, घूमते रहते हैं, तब भी ऐसा होता रहता है। कुछ को पकड़ते भी हैं, ऐसा नहीं है कि वो नहीं पकड़ते, कुछ को पकड़ते भी हैं, बट सोल्यूशन नहीं है।
हाँ हाँ
उसको मान लो पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन में उसको पकड़ लेती है।
जी।
पकड़ने के बाद जमानत का अपना यहाँ प्रावधान है, जमानत हो जाती है लोगों की। जमानत होते ही फिर होती की रकम आ जाती है कि जी आपने अपना केस वापसी लो, नहीं तो आपको मार देंगे।
फिर वही हुआ है।
तो उसमें आदमी क्या करेगा? आदमी अपना केस वापसी लेगा, वो बच के निकल जाते हैं। उनको पता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हम जेल में खा लेंगे, बाहर नहीं खाएंगे तो जेल में रोटी खाएंगे।
हाँ हाँ बस।
उनके पास और कोई, वो पहले से ही दृढ़ निश्चय करके चलते हैं कि हमें जेल में जाना है, पकड़े गए तो जेल में जाना है, नहीं गए तो हम बाहर घूम रहे हैं।
तो ये वो दुकान है जिसकी बात हम कर रहे थे, जहां पर दुर्घटना घटित हो जाती है। हालांकि आपको आसपास का इलाका भी हम लोग दिखा देते हैं। आप देख ही सकते हैं कि ये मेन रोड है, काफ़ी चलता फिरता रोड है, लेकिन ऐसी जगहों पर भी जब इस तरीके की घटनाएं सामने आ जाती हैं या घट जाती हैं तो ये वाकई शर्मनाक हो सकती हैं, क्योंकि आप देख ही पा रहे हैं कि यहाँ पर लगातार काफ़ी आसपास में दुकानें भी पास-पास में ही हैं। रोज़ाना आप अपराधों से जुड़ी घटनाएं देख रहे हैं, लेकिन किसी भी तरीके की कोई कार्रवाई उन पर समय रहते नहीं हो पाती है और जिनके साथ ये हुआ होता है उनको किसी भी तरीके का इंसाफ नहीं मिल पाता है। तो इस बात पर हम यही कहना चाहेंगे कि दिल्ली में मौजूदा इन अपराधों की संख्या या आंकड़ों को जल्द से जल्द कम किया जाए, ताकि जो जनता है उससे निजात पा सके, वरना ऐसा हो सकता है कि आने वाले समय में इंसानों का या लोगों का घरों से बाहर निकलना भी मुश्किल हो जाए, क्योंकि अपराध आप देख रहे हैं कितने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, लेकिन उसकी जो सज़ा है वो हल्की है या फिर बहुत ज़्यादा ढीली है, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा प्रोत्साहन अपराधियों को लगातार मिलता हुआ नजर आ रहा है। इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है वो कमेंट में लिखकर बताइएगा। साथ ही मेरे साथ जुड़ने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। मैं रिया, कैमरा पर्सन राजा के साथ, Jhalko दिल्ली।